नमस्कार, INBCN NEWS में आपका स्वागत है। अरुणावती बांध से दिलीप किशन बावने नामक 43 वर्षीय मछुआरे की लाश निकालने के बाद अभी दिन भी नहीं ढला था कि फिर से दिग्रस तहसील में दो अलग घटनाओं में दो युवाओं की डूबने से मौत की खबर सामने आई है। सोमवार की पहली घटना में बांध में तैरने गए एक 22 वर्षीय युवक की मौत का खुलासा हुआ है। सूत्रों ने बताया कि संबंधित युवक का नाम दिनेश प्रकाश भिंडे है, जो चिरकुटा गांव का रहने वाला है। बताया जा रहा है कि अरुणावती डैम पर घटी इस घटना दोपहर दो से तीन बजे के बीच की है। वहीं तहसील के तहत आने वाले नांदगवान बांध में डूबकर 18 वर्षीय मनीष राठौड़ की मौत का भी खुलासा हुआ। सूत्रों की माने तो दिग्रस निवासी मनीष राठौड़ अपने अन्य चार दोस्तों के साथ नांदगवान बांध पर तैरने गया था। उपरोक्त घटना का पता चलते ही घटनास्थल पर लोगों की भीड़ उमड़ चुकी थी। सूत्रों ने बताया कि इस हादसे की जानकारी मिलते ही दिग्रस पुलिस ने भी घटनास्थल का रुख किया, जिसके बाद दोनों जगहों से लाशों को बाहर निकालने और घटना की जानकारी बटोर कर मामला दर्ज किया गया। मालूम हो कि आजकल लोग अपने दोस्तों और परिजनों के साथ अरुणावती डैम और नांदगवान बांध पर सैर सपाटे के लिए आते हैं। कई बार यहाँ युवाओं में तैरने की होड़ लगी नजर आती है। लोगों का घर से बाहर घूमने जाना अपनी जगह ठीक है, लेकिन फिर भी सुरक्षा मानकों की नजरअंदाजी कर जान जोखिम में डाल के तैरने की जिद जान गंवाने का सबब बन जाती है। शायद ऐसा ही कुछ मामला दिनेश भेंडे और मनीष राठौड़ नामक युवाओं के साथ हुआ, जिसमें उनकी मौत हो गई। इन घटनाओं के बाद दिग्रस शहर और चिरकुटा गांव में शोक लहर व्याप्त है। INBCN NEWS के लिए जुबैर खान।